ताज़ा तरीन खबरों के लिए हमारे YouTube channel को सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन दबाना ना भूलें। अगर आप Facebook पर देखते हैं तो हमारे पेज को लाइक करें। मैं हूं islamuddin khan और आप देख रहे हैं Prahar Times. अगर भारत के इतिहास के पन्नों को आप पलटेंगे तो बहुत सारी जानकारियां सामने आएंगी। खासकर भारत के इतिहास में मुगल शासकों और छत्रपति shivaji maharaj में शासन करने को लेकर युद्ध की जानकारी भी आपको मिलेगी। बादशाह Avrangzeb रहमतुल्लाह अलैहि और shivaji maharaj में शासन करने के लिए युद्ध कई बार हो चुका है, मगर पिछले कुछ दिनों में मुंब्रा शहर में एक ऐसा माहौल बन रहा है जो इस मसले पर हिंदू मुस्लिम का रंग देने की कोशिश की जा रही है। दरअसल एक पार्टी के नेता आनंद परांजपे ने बादशाह Avrangzeb रहमतुल्लाह अलैहि पर टिप्पणी की, जिसके बाद इस मुद्दे को हिंदू मुस्लिम का रंग देने की कोशिश की जा रही है। मुंब्रा शहर के एक नगर सेविका के पति aziz bata ने इस मुद्दे पर फेसबुक लाइव आकर अपनी बात रखी, तो वहीं MIM party के saif pathan अब इस मुद्दे पर खुलकर सामने आ रहे हैं और जिसने टिप्पणी की है उससे माफ़ी मांगने की मांग कर रहे हैं। लेकिन वहीं कुछ लोगों का ये भी कहना है कि हर मुद्दे को राजनीति रंग नहीं देना चाहिए, क्योंकि मुंब्रा ही एक ऐसा शहर नहीं है कि जहां मुस्लिम आबादी ज़्यादा है, मगर सिर्फ मुंब्रा में ही इस मुद्दे को तूल दिया जा रहा है। ये शहर भाईचारे का शहर माना जाता है क्योंकि लोग यहाँ मिलजुल कर रहते हैं, मगर कुछ राजनीतिक पार्टियां किसी भी मुद्दे को एक अलग रंग देकर उस मुद्दे पर अपनी राजनीति की रोटी सेकती है। वहीं अगर बात करें shivaji maharaj की, तो उनके साथ में भी मुस्लिम समुदाय के लोग जुड़े हुए थे और Avrangzeb रहमतुल्लाह अलैहि के साथ भी हिंदू समाज के लोग जुड़े हुए थे। जब इस बारे में टिप्पणी करने वाले आनंद परांजपे से हमने बात की तो उन्होंने बताया कि मुख्यमंत्री राज्य का राजा होता है और Avrangzeb रहमतुल्लाह अलैहि भी राजा थे, इसकी वजह से मैंने तुलना की। मेरे मन में गलत भावना नहीं थी, मगर लोग उसका गलत अर्थ निकाल रहे हैं। अगर राजनीति करना है तो मुद्दे पर करो, ना कि किसी धार्मिक मसले पर। वहीं पुलिस प्रशासन को भी चाहिए कि इस तरह की गंदी राजनीति करने वालों पर शिकंजा कसे और शहर में माहौल खराब होने से रोके। तमाम खबरों को जानने के लिए देखते रहिए Prahar Times.